चलिए नेक्स्ट लिखिए, polar high pressure belt, polar high pressure belt. तो इसका भी हमें पता ही है कहाँ से कहाँ तक है, बिटवीन 80 डिग्री टू 90 डिग्री, या कहीं कहीं पर ये 75 टू 90 डिग्री लिखा रहेगा। ठीक है, कहीं पर 10 डिग्री का डिफरेंस है, कहीं पर 15 डिग्री का डिफरेंस लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, पर ज़्यादातर ये वाला मान्य है। और हमें पता है कि जाहिर सी बात है, एक चीज़ ये भी समझिए ना कि जब हमारा सन Insolation जब अरे क्या कहते हैं कैंसर पर होगा, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा पर होगा, तो ये क्या होगा, ऊपर बढ़ जाएगा, क्योंकि Insolation यानी हीट जो होगा वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा पहुंचेगा, तो क्या होगा, ये ऊपर की तरफ 5 डिग्री सरक जाएगा, खिसक जाएगा पोलर जोन। लेकिन जैसे ही ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर Insolation आएगा वैसे ही क्या होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ठंड बढ़ जाएगी, यानी कि अब यहाँ पर जो वो फ्रिड जोन कह लीजिए या polar, polar high pressure zone है वो 75 से 90 के बीच में बनेगा। ठीक है, तो ये सीजन, वो मैंने आपको वहाँ लिखवाया भी था कि सीजन के साथ क्या होता है, बदलता है। तो वो Rotation जो रिवोल्यूशन के साथ जो इसमें, अ, ऑक्सीलेशन होता है उसका भी ये एक तरह से रीजन है कि ये कहीं पर आपको 75 से 70 के बीच में लिखा मिलेगा, कहीं पर 80 से 90। तो जब हम ले रहे हैं क्या कि सन जो है वो कहाँ पर है, सन हमारा अगर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर है तो 80 से 90 के बीच में, जब हमारा सन ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर है तो 70 से 90 के बीच में। वही हमारा टेम्परेट सब ट्रॉपिक, सब पोलर में भी होता है, वही हम लोग का कहाँ पर, अरे ये सब ट्रॉपिक पे भी होता है, लेकिन इक्वेटोरियल 10 से 10 के बीच में ही रहेगा, क्योंकि वहां तो हमेशा गर्मी रहेगी, चाहे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे हो चाहे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे है, वो इफेक्ट हमेशा वहां पर बरकरार रहेगा, उसमें नहीं कोई चेंजेज आएगा। बहुत होगा तो 1 से 2 डिग्री का चेंज आएगा, यहाँ 5-5 डिग्री का चेंज आता है। लिखिए नेक्स्ट, लिखिए it is thermally induced, it is thermally induced pressure belt, it is thermally induced pressure belt, but, but the role of dynamic, but the role of dynamic factors Can not be denied. तो थोड़ा सा डायनेमिक फैक्टर ये होता है कि जो सब पोलर लो प्रेशर जोन है वहाँ पर जब लो प्रेशर होता है कि हवाएँ ऊपर उठती हैं तो यहाँ पर जो हाई प्रेशर बना है ना पोल पे, यहाँ से कोल्ड हवाएँ कुछ वहाँ मूव करती हैं। तो आप दोनों को या तो यहाँ ये समझिए कि यहाँ पर हाई प्रेशर बना, वो हवाएँ मूव करके सब पोलर पर पहुँची, या ये भी कह सकते हैं सब पोलर पर हवाएँ जब ऊपर उठी तो वहाँ पर लो प्रेशर बना, तो ये हाई प्रेशर की हवाएँ वहाँ मूव कर गई। इसको इस संदर्भ में देखेंगे तो कुछ डायनेमिक फैक्टर भी यहाँ पर काम करते हुए हमें दिखेंगे, ठीक है। लेकिन ये है पूरी तरह से थर्मली इंड्यूस्ड ही, यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट थर्मली इंड्यूस्ड ही है। इसमें जो सब पोलर का हिस्सा है वो बहुत ही निग्लिजिबल है, नाइन्टी परसेंट ये रीजन जो है वो थर्मल ही है। नेक्स्ट लिखिए, the region, the region observe, observes the subsidence, subsidence of cold and dry air which causes the high pressure. तो ये क्या है? Subsidence of old and dry air. तो कहाँ से ये ड्राई एयर सब्सिडाइज कर रही है भाई? ट्रोपोपॉज से ही तो करेगी ना। तो सब पोलर की हवा ऊपर उठी है, ट्रोपोपॉज पे हाई प्रेशर बनाई, वो डाइवर्ज हुई तो पोल के ट्रोपोपॉज पे पहुँची, पोल के ट्रोपोपॉज से वो सब्सिडाइज कर गई पोल पर, अर्थ सरफेस पे, और वहाँ आ गई हाई प्रेशर। इसीलिए हम कह रहे हैं कि थोड़ा सा डायनेमिक फैक्टर को मान रहे हैं, लेकिन वहाँ पर हाई प्रेशर होने का मेन रीजन जो है वो वहाँ पर परपेचुअल लो Temperature ही है, वो नाइन्टी परसेंट असर कर रहा है, पाँच से दस परसेंट थोड़ा सा डायनेमिक फैक्टर है। नेक्स्ट लिखिए, the subsidising air is converted, the subsidizing air is converted into Anti cyclone due to the Coriolis effect. अब जैसे वहाँ पर कोरियोलिस इफेक्ट आया था वैसे यहाँ पर भी कोरियोलिस इफेक्ट आ रहा है, लेकिन ये जो कोरियोलिस इफेक्ट है इसको हम लोग बिल्कुल अलग से डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ लिख लीजिए Coriolis effect and, and leads to the outflow of air in the form of gale. तो जो पोल पर ठंडी हवाएँ इकट्ठा हो जाती हैं सब्सिडाइज करके या सिकुड़कर, जब वो वहाँ से मूव करती हैं तो उसी हवा को हम लोग क्या कहते हैं, गेल नाम दिया जाता है। कि पोल से जब हवाएँ दूर भागती हैं तो उन हवाओं को हम लोग किस नाम से जानते हैं, गेल नाम से जानते हैं। नेक्स्ट लिखिएगा दीज, लिखिए these gales are known as blizzard, known as blizzard in, known as blizzard in North America and Burn, B U R N, Burn in Siberia. तो अपने अपने लैंग्वेज में सबने इसका नाम दे रखा है। नॉर्थ अमेरिका में इसको ब्लिजार्ड नाम से जाना है, जब वो बहुत ठंडी हवाएँ जो पोल से आती हैं एकदम जमाने से, मतलब माइनस वाली जो ठंडी हवाएँ पोल से आती हैं उनको वैसे तो साइंस ज्योग्राफर्स गेल नाम से जानते हैं, लेकिन हर किसी का लोकल नेम भी होता है। तो नॉर्थ अमेरिका में उन ठंडी हवाओं को, गेल्स को ब्लिजार्ड के नाम से जाना जाता है, और साइबेरिया में यानी जो रसिया वाला हिस्सा है वहाँ पर उसको बुरेन नाम से जाना जाता है। वो अपने अपने लोकल लैंग्वेज के ये नाम है, ठीक है।
जैसे हमने देखा है ना नदियों के नाम, या यूं कहिए हिमालय के नाम, हम लोग तो पढ़ते हैं हिमाद्री, सॉरी हम लोग पढ़ते हैं ग्रेटर हिमालय, लेकिन लोकल लैंग्वेज में उसको हिमाद्री कहा जाता है। ठीक है, हम लोग पढ़ते हैं क्या कहते हैं लेसर हिमालय, लेकिन वो लोग उसको हिमाचल हिमालय के नाम से जानते हैं। तो हर जगह जैसी तरह से लोकल नेम भी होते हैं। तो ये हमने सारे पढ़ लिए। अब इसको हम लोग ड्रॉ भी कर चुके हैं। ठीक है, तो अब अगर हमारे पास जो पूरा सिनेरियो निकल के आता है वो सिनेरियो कुछ इस तरह का निकल के आता है। इसको रब कर दिया जाए। ठीक, तो अभी तक जो हम लोगों ने सब लिखा और पढ़ा उसका सिंपल सा इफेक्ट हमें ये देखने को मिल रहा है कि ये हम लोग की जो अर्थ है, ठीक है, ये जो हम लोग की अर्थ है, तो हमने क्या कहा कि ये है हम लोग का जीरो डिग्री, यहाँ से हमने क्या बना दिया दस डिग्री नॉर्थ और हमने बना दिया दस डिग्री साउथ। फिर हमने बना दिया यहाँ पर बीस डिग्री नॉर्थ और तीस डिग्री नॉर्थ। फिर हमने बना दिया यहाँ पर बीस डिग्री साउथ और तीस डिग्री साउथ। फिर हमने हम लोगों ने बनाया एक और क्या, साठ डिग्री साउथ, सत्तर डिग्री साउथ, और फिर लास्ट में एक हम लोगों ने बनाया अस्सी डिग्री साउथ और नब्बे डिग्री साउथ। सेम इसी तरह से यहाँ भी है, सा-, साठ डिग्री नॉर्थ, सत्तर डिग्री नॉर्थ, और फिर यहाँ पर बना दिया अस्सी डिग्री नॉर्थ और नब्बे डिग्री नॉर्थ। ये हम लोगों ने बनाया। तो हमने कहा कि भैया देखो ये जो जोन है ब्लैक वाला दस डिग्री से नॉर्थ से लेके दस डिग्री साउथ तक, यहाँ पर हमने कहा कि ये है equatorial low pressure zone. Equatorial low pressure zone क्यों है? क्योंकि यहाँ पर परपेचुअल गर्मी है, ठंडी है, और अगर हवा उठ गई वहाँ से हवा चली गई, ठीक है। और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, डोल ड्रम। क्या कहते हैं? यहीं पर हम क्या जानते हैं, डोल ड्रम।
ठीक है, यहाँ से हम ऊपर उठे तो ये हवा ऊपर उठी, ऊपर उठी पहुंची ट्रोपोपॉज, वहाँ ठंडी हुई, जाकर गिर गई कहाँ पर, 20 डिग्री और 30 डिग्री के नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फेयर पे। कहाँ जाकर गिर गई, 20 डिग्री और 30 डिग्री के नॉर्दर्न हेमिस्फेयर पे। जब हवा वहाँ जाकर गिर गई तो यहाँ पर हवा का मास हो गया ज़्यादा, यहाँ पर ढेर सारी हवाएं क्या हो गई, इकट्ठी हो गई। जब ढेर सारी हवाएं इकट्ठी हो गई तो ये बन गया क्या बताइए, sub tropical high pressure zone. ये भी बनेगा sub tropical high pressure zone. और जब ये sub tropical high pressure zone बना तो हमें पता है कि यहाँ इसको हम आ, क्या कहते हैं, हॉर्स लैटिट्यूड के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, हॉर्स लैटिट्यूड, है ना, हॉर्स लैटिट्यूड, ये हो गया। इसके बाद आगे बढ़े तो हमें ये पता है कि यहाँ से जब आगे बढ़े तो ये हवा यहाँ पर लो प्रे, हाई प्रेशर जोन है, तो फिर ये हवा इधर की तरफ आएगी तो यहाँ पर अपनी थोड़ी सी गर्मी लेकर आएगी, ठीक है, यहाँ पर भी अपनी थोड़ी सी गर्मी लेकर आएगी, लेकिन दूरी ज़्यादा है और ये वाली थोड़ी सी नज़दीक है तो पोल वाली थोड़ी सी अपनी ठंडी लेकर जाएगी और यहाँ वाली भी अपनी ठंडी, तो यहाँ गर्म हवा और ठंडी हवा आपस में मिक्स हो गई तो यहाँ बना एयर फ्रंट और इक्विलिब्रियम हुआ, तो ये, ये हवा हो गई ऊपर उठ गई। जब ऊपर उठ गई तो इसको हम लोगों ने नाम दिया क्या बताइए, सब पोलर, क्योंकि पोल के पास है तो सब पोलर लो प्रेशर जोन कहा। इसका कोई अलग से नाम है सब पोलर लो प्रेशर जोन का, तो इसको कहते हैं टेम्परेट कन्वर्जेंस जोन। क्या कहते हैं, टेम्परेट कन्वर्जेंस जोन। और ये भी हमें पता है कि यहाँ पर हम थर्मल फैक्टर को इग्नोर नहीं कर सकते, कुछ ना कुछ थर्मल फैक्टर का रोल है, ठीक है। Sub polar low pressure zone या कहेंगे टेम्परेट कन्वर्जेंस जोन। ठीक है, यहाँ तक चीजें ठीक हैं। इसके बाद हम पता है कि यहाँ पर है परपेचुअल ठंडी, यहाँ पर हमेशा मौसम कम ठंडा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएंगी, हवाएं जाएंगी सिकुड़, हवाएं जब सिकुड़ जाएंगी तो ये बन जाएगा क्या, पोलर हाई, इसको लिखिए पोलर हाई प्रेशर जोन। ठीक है, और यहाँ इसको हम लोग कुछ नाम से तो नहीं जानते, लेकिन हाँ जो एयर फ्लो होता है, क्या, air flow is called as gale. क्या है, यहाँ पर एक एयर बहुत ठंडी हवा चलती है जिसको हम लोग कहते हैं गेल। ठीक है, उसी तरह से यहाँ भी लिख लेंगे, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, ये पोलर रीजन है तो क्या लिखेंगे, पोलर हाई प्रेशर जोन, और यहाँ भी चलेंगी गेल। ठीक है, तो यहाँ पर पॉपुलेशन है तो ये नॉर्थ अमेरिका, साइबेरिया यही रीजन है, तो यहाँ पर उनको ब्लिजार्ड या क्या कहते हैं, बुरान कहा जाता है। ठीक है, तो गेल वगैरह हम लोग को पोलर रीजन में मिलेगी। ये अभी तक हम लोगों ने समझा। साथ में ये भी देखा, क्या देखा कि जो हवाएं हैं तो ये हाई से लो की तरफ आती हैं, तो यहाँ हम लोग देखेंगे कि हवाएं अर्थ सरफेस पे जो फ्लो करेंगी वो कुछ इस तरह फ्लो करेंगी, यहाँ से यहाँ। ये क्या है, this is the air flow direction. कहाँ पर, एयर अर्थ सरफेस पर। ठीक है, दूसरा क्या होगा, हाई से लो तो हवाएं इधर फ्लो कर रही हैं। दिस, ये जो मैं एरो बना रहा हूं ये क्या है, this is the flow of direction of air on the earth surface. ये बन गया। और फिर पोल वाली है तो ये हाई से लो, तो ये इधर, ये इधर, ये इधर, तभी ना यहाँ पर दो साइड से हवाएं आ रही हैं तो एयर फ्रंट बन रहा है, गर्म और ठंडी दो हवाएं आ रही हैं तो इसलिए यहाँ पर एयर फ्रंट बन रहा है। ठीक है, वैसे ही यहाँ पर भी आएंगी हवाएं। ठीक है, तो कुछ इस तरह का डायग्राम आपको देखने को मिलेगा। अब ये जो हवाएं चल बह रही हैं ना, जो ये रेड से और ग्रीन से, ग्रीन से और ब्राउन से आपको जो ये हवाएं दिखाया हूँ, इन सभी का नाम है। इन सभी को जैसे यहाँ से सब पोलर हाई से इक्वेटोरियल लो पर जो हवाएं आ रही हैं, इनको इनका नाम है और ये कंटिन्यू फ्लो करती हैं। यहाँ से सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर से यहाँ जो हवाएं आ रही हैं सब पोलर लो पर, इनका भी नाम है। यहाँ से ये जो फ्लो कर रही हैं इनका भी नाम है। तो ये सभी को हम लोग नेक्स्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हमने सिर्फ आपको क्या समझाया, प्रेशर बेल्ट समझाया। जब हम विंड पर आएंगे तो इनका नाम भी हम लोग अच्छे से देखेंगे। वैसे जाने पर कह सकते हैं कि ये ये ट्रेड विंड्स हैं, ये वेस्टर्लीज हैं और ये पोलर विंड्स हैं। ये जो रेड कलर की हैं ये ट्रेड विंड्स हैं, ये जो है वेस्टर्लीज हैं ग्रीन कलर वाली, और ये जो ब्राउन कलर वाली हैं ये पोलर विंड्स हैं। खैर, लेकिन उसको हम लोग पढ़ेंगे कब, जब हम लोग क्या पढ़ेंगे, पूरा प्लेनेटरी विंड्स को पढ़ेंगे। यानी कि विंड्स को जब पूरी तरह से हम अच्छे से पढ़ेंगे तो वहाँ इसको सबको नाम देंगे। अभी हमारा जो मेन मकसद है वो ये है कि हमने प्रेशर बेल्ट देखा और हमने देखा था कि इस प्रेशर बेल्ट की वजह से एक सर्कुलर फ्लो ऑफ एयर बन गया था। तो हमने वहां पर तीन साइकिल्स भी देखी थी। आपको तीन साइकिल्स के नाम बताए गए थे, Hadley, Ferrel and polar cycle. तो अब उन साइकिल्स को देख लेते हैं। तो पहले हमने बेल्ट को देखेंगे, फिर साइकिल्स को देखेंगे, और उन साइकिल्स की वजह से होने वाली हवाओं को जब पढ़ेंगे, विंड्स को, तो इन विंड्स का नाम पढ़ लेंगे trade wind, westerlies and polar winds. ठीक है, तो अब लिखिए global wind circulation. Global wind circulation पढ़ेंगे तो वहां हम लोग उन तीनों साइकिल्स को पढ़ेंगे और उन तीनों के डायग्राम भी अच्छे से बना लेंगे, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर दोनों का एक साथ। ठीक है ना। चलिए, तो अब हेडिंग डालिए ग्लोबल विंड सर्कुलेशन।